तो भाई मैं आया हूँ थर्टी सिक्स टोयोटा फरीदाबाद और आप देख सकते हैं बहुत बड़ा टोयोटा है और I think ये डीलरशिप सबसे बड़ी है फरीदाबाद में। और मेरे साथ है रितेश भाई। रितेश भाई welcome to my channel. तो मैं सिंपल एक सबसे पहला क्वेश्चन आपसे ये पूछना चाहूँगा, जितने मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं सबका एक क्वेश्चन है, टाटा rumion क्यों ले as compare to Ertiga?
जी Sir देखिए, अगर हम इसको Maruti Ertiga and Toyota Rumion को कंपेयर करते हैं तो सबसे बड़ा डिफरेंस तो सर ब्रांड वैल्यू का ही आ जाता है।
Brand value,
Maruti and Toyota दोनों की ब्रांड वैल्यू बहुत अलग अलग है।
okay
उसके बाद गाड़ी की बात करते हैं, इसको क्यों प्रेफर करते हैं, जो इसकी पेंट क्वालिटी आती है गाड़ी की, इसमें आता है five layer paint.
okay, five layer paint, okay,
हाँ जी, Maruti के अंदर आपको मिलता है three layer paint.
three layer paint,
तो टोयोटा की इसीलिए इसी वजह से किसी भी गाड़ी के अंदर रस्टिंग इशू नहीं आता, रस्टिंग रस्टिंग इशू नहीं आएंगे फाइव लेयर पेंट की वजह से।
okay, rusting issue नहीं होने वाला, ओके
उसके बाद बात करते हैं मेटल शीट की।
ओके,
इसकी मेटल शीट अर्टिगा के कंपैरिजन में थोड़ी हैवी है।
हैवी है,
जी सर। उसके बाद बात करते हैं सर, जो तीसरा डिफरेंस इसमें आता है वो सबसे बड़ा डिफरेंस है वारंटी का। जो आपकी मारुति अर्टिगा है उसके अंदर आपको वारंटी मिलती है टू इयर्स और forty thousand kilometre.
वारंटी two years forty thousand kilometre. और टोयोटा कितनी क्लेम कर रही है?
हाँ जी। और टोयोटा क्लेम करती है sir standard warranty three years और वन लाख किलोमीटर और वन लाख किलोमीटर।
थ्री इयर्स और वन लाख। तो गाइस डिफरेंस आप देखोगे इंटू फाइव हो गया और ईयर एक बढ़ गया, ओके,
हाँ जी सर। उसके बाद बात करते हैं सर सस्पेंशन वारंटी की। जो मारुति है सर वो आपको ओनली ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर की सस्पेंशन वारंटी देता है, बट जो टोयोटा है वो प्रॉपर वन लाख किलोमीटर तक आपका सस्पेंशन भी गाड़ी में कवर करता है।
सस्पेंशन वारंटी, ओके। तो गाइस एक लाख किलोमीटर तक आपका सस्पेंशन भी इसमें कवर हो रहा है। और सबसे सही बताऊं यार, टोयोटा की गाड़ी आपको पता ही है, आपने सुना होगा फॉर्च्यूनर इनोवा, मतलब भाई तबाही है तबाही। तो और कुछ आप रितेश भाई बताना चाहो?
और सर इसके बारे में एक और बड़ा एडवांटेज है, जैसे आप इस गाड़ी की एक्सटेंडेड वारंटी भी अगर कवर करते हैं तो मारुति है, मारुति सिर्फ और सिर्फ एक्सटेंडेड वारंटी में आपकी गाड़ी का ट्रांसमिशन एंड इंजन कवर करती है।
ओके ओके,
हम आपको एक्सटेंडेड वारंटी में टोयोटा के अंदर मिरर पॉलिसी देते हैं।
मिरर पॉलिसी,
हाँ जी, जो आपका स्टैंडर्ड वारंटी में कवर होता है वही सारी चीज़ें हम अपनी एक्सटेंडेड वारंटी में भी कवर करते हैं, चाहे वो इंजन हो, ट्रांसमिशन हो, सस्पेंशन हो, body के ऊपर रस्टिंग इशू हो, पेंट इशू हो या इलेक्ट्रिकल कोई भी इशू, वो सब आपका एक्सटेंडेड वारंटी में भी कवर होता है।
okay okay, तो A to Z extended warranty में कवर हो जाता है।
जी सर।
अच्छा एक बात पूछता हूँ, इसका बेसिक प्राइस कितना है इस गाड़ी का?
सर इस गाड़ी का बेसिक प्राइस है ten lakh twenty nine thousand ex showroom base model.
Ten twenty nine ex showroom base model.
ji जी
और इसमें कलर ऑप्शंस कितने मिलने वाले हैं?
सर, टोटल इसके अंदर फाइव कलर ऑप्शन मिलेंगे। जो अभी आपके सामने कलर खड़ा सर ये रस्टिक ब्राउन कलर है।
Rusted brown,
उसके अलावा इसके अंदर आएगा आपका एक कैफे वाइट कलर, एक आएगा एंटाइजिंग सिल्वर, उसके अलावा आपको मिलेगा इसमें dark grey colour, gaming grey जिसको हम कहते हैं।
okay ओके, dark grey, ठीक है,
उसके अलावा इसके अंदर आपको मिलेगा एक blue colour, funky blue.
blue colour, funky blue. तो गाइस ये था अबाउट rumion। रितेश भाई ने आपको बता दिया है, बाकी नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, किसी को कोई भी क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं अपना रिव्यू। तो गाइस अब आज अपने पास होने वाले टोयोटा की Rumion. स्टार्ट करते हैं की से। कुछ इस तरीके से आपको की मिल जाएगी। सेम की आपने होंडा में भी देखी होगी, बहुत टिपिकल की आती है। तो चलो शुरू करते हैं सबसे फ्रंट प्रोफाइल से। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे टोयोटा की बैजिंग मिल जाएगी। अगर मैं फ्रंट ग्रिल की बात करूँ तो ये आपको पूरा प्लास्टिक में मिलने वाला है, बट जो प्लास्टिक है ग्लॉसी मिलने वाला है। तो बोले तो पियानो फिनिश में आपको ये पूरा आपको फ्रंट ग्रिल मिलने वाली है। अगर फ्रंट ग्रिल देखेंगे तो पूरा आपको ओपन मिलने वाला है, जस्ट कुछ पैचेस इसके क्लोज हैं, तो एयर इनलेट के लिए बहुत सफिशिएंट स्पेस मिलने वाली है। और आपको कुछ इस तरीके से पूरी यहाँ पे क्रोम बिडिंग मिल जाएगी। अब बात करते हैं इसकी हेडलाइट्स की। तो हेडलाइट्स में अगर आप देखेंगे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाएंगे, नॉर्मल हेडलैम्प्स है। ये आपके इंडिकेटर्स हो गए, नीचे आपको फॉग लैम्प मिल जाएंगे। अगर फॉग लैम्प की भी बात करूँ तो ये आपको नॉर्मल फॉग लैम्प्स मिलने वाले हैं, आपको इसमें कोई भी प्रोजेक्टर नहीं मिलने वाला। कुछ इस तरीके से इसकी फ्रंट प्रोफाइल है, आप देख सकते हैं। नीचे भी आपको पूरा इसमें क्रोम बिडिंग मिल जाएगी, यहाँ पे क्रोम बिडिंग है। गाड़ी बहुत ही अच्छी लग रही है। और ये वाला जो कलर है ये जस्ट रिसेंटली लॉन्च हुआ है, आपको इसमें कलर ऑप्शन भी मिल जाएंगे, ब्लू भी मिल जाएगा। और इसमें जो वेरिएंट मिलने वाले हैं आपको तीन वेरिएंट मिलने वाले हैं। और ये जो अपने पास है टॉप एंड वेरिएंट है वी। तो कुछ इस तरीके से इसकी फ्रंट प्रोफाइल है। तो अब बात करते हैं इसके टायर प्रोफाइल की। साइड में अगर मैं आता हूँ तो यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं टायर। अगर मैं टायर की बात करूँ तो one eighty five oblique sixty five R fifteen inch fifteen inches के आपको इसमें टायर मिल जाएंगे। डायमंड कट आपको अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे। अलॉय व्हील्स बहुत प्यारे लग रहे हैं, मैं आपको दिखाता हूँ एक बार, बहुत ही प्यारे इसके डायमंड कट अलॉय व्हील्स लग रहे हैं। थोड़ा सा और पीछे आते हैं तो यहाँ पे आपको ये रिट्रैक्टेबल और एडजस्टेबल दोनों मिल जाएगा। इंडिकेटर्स पे आपको ओ आर वी एम का ऑप्शन मिल जाएगा। अगेन यहाँ पे आपको कोई क्रोम बिडिंग नहीं मिलेगी, नॉर्मल आपको इसमें बिडिंग मिलने वाली है। कुछ ये है इसकी साइड प्रोफाइल। और गेट की बात करूँ तो इसमें आपको सेंसर मिल जाएगा, आप देख सकते हैं सेंसर के साथ आपको मिल जाएगा। क्रोम आपको फिनिशिंग मिल जाएगी, तो बैक में भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अब मैं बात करता हूँ इसकी लेंथ, विड्थ और हाइट की। तो करीब करीब इस गाड़ी की जो लेंथ होने वाली है चार पॉइंट चार मीटर की इसकी लेंथ होने वाली है। विड्थ की बात करूँ तो एक पॉइंट सात मीटर इसकी विड्थ होने वाली है और एक पॉइंट छह मीटर इसकी हाइट होने वाली है। बहुत ही अच्छी लग रही है गाड़ी यार, बहुत ही अच्छी। और ये आपको पेट्रोल और सी एन जी दोनों में अवेलेबल है। और जैसे मैंने बताया अपने पास है top end model drive भी। अब बात करता हूँ मैं रियर प्रोफाइल की। तो रियर प्रोफाइल में आप देखेंगे आपको यहाँ पे पानी के लिए स्प्रिंकल मिल जाएगा, स्टॉप लैम्प मिल जाएगा, पीछे आपको वाइपर मिल जाएगा। और अगेन मैं इसके हेडलैम्प्स की बात करूँ तो आप देखेंगे ये फ्लोटिंग हेडलैम्प्स आपको मिल जाएंगे, जिसमें आपको कहीं भी एल ई डी का ऑप्शन नहीं मिलने वाला, नॉर्मल आपको बल्ब मिलने वाले हैं। यहाँ पे नियो ड्राइव we की आपको बैजिंग मिल जाएगी और टोयोटा का अगेन लोगो, रियर वाइपर हो गया, Rumion की बैजिंग मिल गई। और अगर मैं कैमरे की बात करूँ तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका रिवर्स कैमरा भी आ जाएगा और साथ के साथ इसमें आपको पार्किंग सेंसर भी मिल जाएंगे चार। तो चार ये इसके पार्किंग सेंसर हो गए। कुछ इस तरीके से इसकी प्रोफाइल हो गई, रियर प्रोफाइल। और अब मैं बात करता हूँ पीछे बूट की। और अब बात करते हैं बूट स्पेस की। तो आप देखेंगे ये जो गाड़ी है बेसिकली सेवन सीटर है, तो इसमें बूट के नाम पे आपको सिर्फ वन सेवेंटी लीटर की आपको बूट स्पेस मिल जाएगी और ये कुछ आपको स्टोरेज मिल जाएगी। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे स्टोरेज मिल जाएगा। पीछे एक आपको हुक मिल जाएगा, ये छोटा सा आपको हुक है। पीछे इसमें कोई भी लाइट नहीं है, वैसे ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि गाड़ी वैसे ही वन एटी लीटर का इसमें बूट स्पेस है। यहाँ से आपको क्लोजिंग के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। तो हम करते हैं बूट को बंद और आप पूछेंगे इसका स्पेयर व्हील कहाँ है, तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ इसका स्पेयर व्हील। तो ये रहा इसका स्पेयर व्हील। जैसा आपको पता है कि भाई गाड़ी में स्पेस नहीं है तो स्पेयर व्हील आपको नीचे मिल जाएगा। स्पेयर व्हील की प्रोफाइल मैं आपको भी दिखा नहीं सकता क्योंकि नीचे है तो भाई इतना तो घुसना पॉसिबल नहीं है। तो कुछ इस तरीके से एक बार मैं आपको इसका पूरा वॉक अराउंड दे देता हूँ गाड़ी का। गाड़ी दिखने में बहुत ही अच्छी लग रही है, कहीं ना कहीं आपको ये अर्टिगा की याद दिलाएगी फॉर श्योर। तो कुछ इस तरीके से इसकी प्रोफाइल है। अगेन वाइपर्स आपको मिल जाएंगे और ये कुछ इस तरीके से इसकी फ्रंट प्रोफाइल है। कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं मुझे ये पुराने इनोवा की भी याद दिलाती है। अगर आप कमेंट सेक्शन में बताना आपको लग रही है या नहीं लग रही। तो अब मैं इसका खोलता हूँ हुड और आपको दिखाता हूँ इसका इंजन। तो बात करते हैं इंजन प्रोफाइल की, तो कुछ इस तरीके से आपको इंजन मिल जाएगा। इसमें जो आपको इंजन मिलने वाला है फोर्टीन सिक्सटी के अराउंड, मतलब पंद्रह सौ सी सी का आपको इंजन मिल जाएगा, जो पावर जनरेट करता है hundred and two B H P की और one thirty six point eight का न्यूटन मीटर टॉर्क ये जनरेट करता है। जो कंपनी क्लेम करती है एवरेज वो है इसके बीस के अराउंड की। इसमें आपको सी एन जी ऑप्शन में मिल जाएगा। तो कुछ इस तरीके से इसका इंजन हो गया। एक्साइड की आपको इसमें बैटरी मिल जाएगी। नीचे अगर मैं बात करूँ तो आप देखेंगे नीचे पूरा एम्प्टी है, तो नीचे इंजन प्रोटेक्शन में कुछ भी नहीं आपको मिलने वाला। टिपिकली बहुत नॉर्मल से इंजन मिलने वाला है, कोई इसमें इंजन को कवर्ड करने का कुछ नहीं है। यहाँ से आपको फ्लूइड डालने के लिए मिल जाएगा वाइपर के लिए। तो कुछ इस तरीके से इसका हुड प्रोफाइल है। तो और यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो आप नॉइज़ कैंसिलेशन के लिए इन्होंने यहाँ पे दे रखा है, तो नॉइज़ कैंसिलेशन के लिए भी इसमें दे रखा है। तो चलो करते हैं हुड को बंद और मैं आप लोग को ले चलता हूँ अंदर। तो अंदर जाते ही सबसे पहले आती है अपनी डोर प्रोफाइल। डोर प्रोफाइल में आप देखेंगे तो आपको चारों पावर विंडो मिलने वाली है और सिर्फ एक ड्राइवर साइड है जो ऑटो अप डाउन आपको वन टच मिल जाएगा। यहाँ से आप गाड़ी को लॉक अनलॉक रिट्रैक्टेबल के लिए यहाँ पे जॉयस्टिक मिल गई आपको एडजस्टमेंट के लिए। इसके जो साइड मिरर्स हैं रियर व्यू वाले वो आपको मिल जाएंगे। क्रोम कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं पूरा गेट पूरा गेट आपको सियाज की याद दिलाएगा। बिल्कुल सेम है, आपने मेरी सियाज में भी देखा होगा, उसमें भी ऑलमोस्ट सेम है। कप होल्डर मिल जाएगा, कप होल्डर बहुत स्पेस है, मतलब कप होल्डर में के मामले में बात करूँ तो बहुत स्पेस मिलने वाली है यार। कप होल्डर आपने मेरी गाड़ी में भी देखा हो तो स्पेस बहुत अच्छा खासा है। तो यहाँ पे आपको क्रोम फिनिशिंग मिल जाएगी। तो चलो गाड़ी को करते हैं बंद और आपको दिखाता हूँ मैं पूरा इंटीरियर। तो भाई कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से इसका स्टीयरिंग व्हील होने वाला है और ये होने वाली है इसकी चाबी। तो चलो पहले ये है ऑटोमेटिक वर्जन, तो पहले मैं गाड़ी को करता हूँ स्टार्ट। तो मैंने पहले गाड़ी को कर दिया स्टार्ट। तो भाई ये है अभी इस टाइम पार्किंग मोड में, तो ये अपना स्टीयरिंग हो जाएगा, आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं स्टीयरिंग की। स्टीयरिंग में बात करूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको कंट्रोल्स मिल जाएंगे, मोड चेंज करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। यहाँ पे यहाँ गाने चेंज कर सकते हैं, यहाँ से आपको क्रूज सेट कर सकते हैं, यहाँ से वॉल्यूम अप डाउन रीसेट का सबका आपको option, call pick and drop का ऑप्शन मिल जाएगा। कुछ इस तरीके से आपको इसका स्टीयरिंग व्हील मिलने वाला है। स्टीयरिंग व्हील की बात करूँ नीचे से फ्लैट है, आगे से पूरा राउंड है, तो बहुत ही प्यारा लगने वाला है। पैडल शिफ्टर्स आपको मिल जाएंगे इधर में, आप देख सकते हैं। राइट साइड में आपको अगेन वही हेडलाइट के कंट्रोल्स मिल जाएंगे, यहाँ पे आपको वाइपर्स के कंट्रोल मिल जाएंगे। अब बात करते हैं इसकी एम I D की। एम I D भी आप देखेंगे तो यार यहाँ पे देखो ये वाला जो है ये सारा आपको एनालॉग मिलने वाला है, दोनों स्पीडोमीटर और आर पी एम। और जो बाकी डिस्प्लेज की जितनी भी चीज़ें हैं वो आपको डिजिटली मिलने वाली है, जैसे कितना इसमें आपको वो बचा है, क्या कहते हैं फ्यूल, कितना एम्प्टी टू फ्यूल है, कितना ड्राइविंग टाइम हो चुका है, कितनी आइडल स्टॉप टाइम है, आपको ये जितना भी फ्रंट मोशन है ये आपको सारे कितना गाड़ी टॉर्क जनरेट कर रही है, कितनी पावर है, ब्रेक एक्सेल, ये इंजन, बैटरी, सब कुछ आपको इसमें ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से देख सकते हैं कितनी आपकी रेंज दिखा रही है। तो ये था कुछ इसका एम I D. अब बात करते हैं हम इसकी इंफोटेनमेंट सिस्टम की। तो approx ten point five inch के अराउंड मुझे लग रहा है ये इंफोटेनमेंट सिस्टम। तो ये पूरा टच में आपको मिलने वाला है, यहाँ से पावर ऑफ ऑन हो सकते हैं, वॉल्यूम का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। टच की अगर बात करूँ तो यार फीडबैक बहुत अच्छा है मुझे, मतलब टच करने में कोई इतना ज़्यादा वो नहीं हो रहा। यहाँ से आप डिस्प्ले, टाइम, सिक्योरिटी और यहाँ से कनेक्टिविटी जितनी भी आप कर सकते हैं, वाईफाई वगैरह सब कुछ आपको इसमें मिल जाएगा। यहाँ से वॉइस रिकॉग्नाइजेशन मिल जाएगा और यहाँ से होम का बटन मिल जाएगा। तो ये आपको अच्छा खासा यहाँ से कॉल ड्रॉप का सब कुछ मतलब आपको यहाँ पे मिलने वाला है। टेन पॉइंट फाइव के अराउंड मेरे को इसको लग रहा है कि ये क्या कहते हैं इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम है। और मैं बात करता हूँ थोड़ी नीचे की, तो यहाँ पे हजार्डस लाइट आपको मिल जाएगी। अगेन आपको यहाँ पे ए सी के कंट्रोल्स मिल जाएंगे, इसमें ऑटो ए सी आपको मिलने वाला है, यहाँ से आपको एडजस्ट कर सकते हो टेम्परेचर। और ये आपको रियर डिफॉगर हो गया, एक फ्रंट का हो गया, इसमें आपको मोड मिल जाएंगे जैसे भी आपको करना है, जहाँ पे करना है। थोड़ा सा नीचे आते हैं तो अगेन यहाँ पे आपको कोई भी वायरलेस चार्जिंग नहीं मिलने वाली। ट्वेल्व वोल्ट का आपको सॉकेट मिलने वाला है, यू एस बी आपको पोर्ट मिलने वाला है यहाँ पे। तो टाइप सी भी मुझे अभी तक यहाँ पे दिखा नहीं है। और यहाँ देखेंगे आपको, ये देखेंगे यहाँ पे भी मतलब आपको ग्लास होल्डर में भी आपको मतलब कूलिंग के लिए दे रखा है, तो तो ये आपको ऑप्शन मिल जाएगा बेसिकली। और यहाँ से आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो कूल ग्लव कह सकते हैं, ग्लव तो नहीं बोलेंगे बट कूल ग्लास होल्डर आपको इसको बोल सकते हैं। जैसा आपको पता है इसमें आपको ऑटोमेटिक ये है टॉप एंड मोड वेरिएंट है, तो आपको इसमें ऑटोमेटिक मिल जाने वाला है। Parking, reverse, neutral, driver, manual mode में आप चला सकते हैं। हैंड ब्रेक आपको वही लीवर वाला सिस्टम मिलने वाला है, इसमें आपको कोई इलेक्ट्रॉनिक लीवर वो नहीं मिलने वाला जो पार्किंग ब्रेक्स है। अगर मैं बात करूँ इसके कंसोल की तो आप देखेंगे ये प्लास्टिक है, ये भी प्लास्टिक है, ये भी प्लास्टिक है, बट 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 ये जो फिनिश दे रखी है आपको मैट में मिलने वाली है और जो आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। अगेन आपको ऐसा लगेगा रनिंग में आपके ये हैं एयर वेंट्स हैं, आपको चार एयर वेंट्स के ऑप्शन मिल जाएंगे इसमें। और अब मैं बात करता हूँ इसकी सेफ्टी की, तो सेफ्टी में आपको क्या क्या मिलने वाला है। इसमें आपको सेफ्टी में मिलने वाला है फोर एयर बैग्स आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, ड्राइवर पैसेंजर का एयर बैग्स वहाँ पे, और पीछे दो आपको पीछे के जो को पैसेंजर्स हैं उनके लिए आपको इसमें आ, चार, मतलब टोटल इसमें चार आपको ऑप्शन मिल जाएंगे एयर बैग्स के। और बाकी इसमें सब कुछ ही है, मतलब जैसे मिडल सीट में है। और बाकी हम बात करते हैं इसकी लॉक एंड उसकी, तो इसमें आपको इंजन इमोबिलाइजर मिल जाएगा, सेंट्रल लॉकिंग आपको कीलेस है मैं दिखा चुका हूँ, स्पीड सेंसिंग डोर लॉक्स हैं, चाइल्ड सेफ्टी लॉक है, तो ये सब चीज़ें आपको मिलने वाली हैं। और बात करता हूँ इसके ग्लव डिपार्टमेंट की, तो ग्लव डिपार्टमेंट में यार एम्पल स्पेस है। स्पेस के मामले में मुझे गाड़ी अभी तक बहुत ही बढ़िया लग रही है। और अगर मैं इसके सामने की व्यू की बात करूँ तो I am around five seven, तो यार व्यू इसका बिल्कुल विजिबल बहुत अच्छा आप देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से है। अगर यहाँ पे अगर आपको सनशेड मिल जाएंगे, यहाँ विद मिरर मिलेगा, आपको रीडिंग लैम्प्स मिल जाएंगे, यहाँ पे आपको स्पीकर्स के ऑप्शन, माइक के ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। अगेन ये कुछ इस तरीके से आपको इसका डोर मिलने वाला है। गाड़ी के इंटीरियर की बात करूँ ना, बहुत ही बढ़िया लग रहा है यार मेरे को, बहुत ही अच्छा लुक लग रहा है। अगेन हम लेफ्ट लेफ्ट में आते हैं तो स्टार्ट स्टॉप बटन आपको मिल जाएगा, इसमें आपको ट्रैक्शन ऑफ का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से आप हेडलाइट एडजस्ट कर सकते हैं। अगेन ये आपको ऑफ और ऑन का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे आपको पता है सारी गाड़ी अब हाइब्रिड आ रही हैं, तो यहाँ जैसी गाड़ी आपकी पार्किंग उसमें जाएगी, क्या कहते हैं, रेड लाइट पर खड़ी होगी तो ऑटोमेटिकली ऑफ ऑन हो जाएगी। तो कुछ इस तरीके से ये है। अब मैं बात करता हूँ इसकी सीट की। और हाँ, एक चीज़ जो मैं आपको दिखाना भूल गया, जैसे मैंने बताया आपको इसके जो साइड के मिरर्स हैं ये रिट्रैक्टेबल एंड एडजस्टेबल आपको दोनों मिलने वाले हैं। पावर विंडोज़ है, सिर्फ ड्राइवर वाली जो वो है वो one touch up and down है, बाकी नहीं है। अब मैं चलता हूँ एक बार पीछे, और पीछे जाने से पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी सीट्स। सीट्स आप देखेंगे आपको इसमें मैनुअल एडजस्टमेंट मिलने वाला है। ये कुछ यहाँ की टायर प्रोफाइल है, आप देख सकते हैं कितना इसमें प्रेशर होना चाहिए। तो ये है एक सीट प्रोफाइल जो आपको मैनुअली एडजस्ट वाली मिलने वाली है, इसमें कुछ भी आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल नहीं मिलने वाला। अब मैं आता हूँ पीछे। पीछे की बात करें तो पहले मैं गाड़ी को करता हूँ पीछे से अनलॉक। तो गाड़ी मैंने कर दी है अनलॉक और मैं आता हूँ अब सेकंड रो में। सेकंड रो में भी देखेंगे तो आपको अगेन यहाँ पे पावर विंडो, ग्लास होल्डर मिल जाएगा और अगेन क्रोम की फिनिशिंग मिलने वाली है। आपको जेन्युइनली बता रहा हूँ, मैंने पूरी सीट पीछे की है, स्टिल देख सकते हैं आप भाई, बहुत स्पेस है यार गाड़ी में। मतलब स्पेस के मामले में आप देख रहे हो यार, ये देखो बहुत स्पेस है यार। स्पेस के मामले में नो डाउट आपको भर भर के स्पेस मिलने वाली है। अगेन आपको एक दो तीन चार आपको एसी के वेंट्स मिलने वाले हैं। आप यहाँ से ब्लोअर एडजस्ट कर सकते हैं स्पीड, पीछे यहाँ पे स्पीड के लिए दे रखा है आपको। और अगेन यहाँ पे आपको ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल जाएगा।
बीच में आपको मिल जाएगा हैंड रेस्ट, आप देख सकते हैं। हैंड रेस्ट में आपको आगे दिखाना भूल गया, ये ओपन वाला हैंड रेस्ट आप देख सकते हैं और ये मूवेबल भी है। वाओ, तो मूवेबल हैंड रेस्ट आपको मिलने वाला है। वैसे छोटा है बट ठीक है यार, कंफर्ट एक बंदे के लिए अच्छा है। और पीछे वाला आप देखेंगे तो यहाँ दो बंदे बहुत ईजिली कर सकते हैं। तो ये आपको मिलने वाला है। अगेन मैं आपको ब्लोअर दिखा चुका हूँ, स्पेस यार बहुत अच्छी है। और यहाँ पे आप देखेंगे हम्प नहीं है बीच में, तो आप ईजिली तीन बंदे बहुत आराम से बैठ सकते हैं यार, बहुत ही आराम से। तो कुछ इस तरीके से इसका सेकंड रो है। अब मैं चलता हूँ एक बार थर्ड रो में, और जो चीज़ रह गई एक यहाँ पे आपको डोर हैंडल मिल जाएगा, रीडिंग लैम्प का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पे भी डोर हैंडल है। तो चलो अब मैं चलता हूँ थर्ड रो में, और थर्ड रो में जाने के लिए वही होगा सिस्टम यार कि सीट को टम्बल करके जाना पड़ेगा। तो टम्बल के लिए I think यहाँ पे ऑप्शन है। ओके, तो इस तरीके से आप जा सकते हो टम्बल करके थर्ड रो में। अब मैं जाता हूँ एक बार थर्ड रो में और आपको दिखाता हूँ कि भाई वहाँ कितनी स्पेस है। जाना थोड़ा सा मतलब मूव नहीं किया, मैं नॉर्मली ही जा रहा हूँ, ठीक है। तो एक बार मैं इसको करता हूँ पीछे, तो यार अभी ये थोड़ा पूरा पीछे नहीं हुई है, ठीक है। अगेन यार थर्ड रो मुझे जो लग रहा है कि यार मतलब मैं तो फिर भी ठीक है, बाकी गाड़ियों के कंपेयर में काफ़ी स्पेस है यार। कप होल्डर आपको मिल जाएगा, पीछे आपको एसी का कुछ भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है, वहीं से आपको एसी का सारा एडजस्टमेंट होगा। तो भाई यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे इतनी स्पेस, बट मैंने जो पुरानी गाड़ी देखी है मतलब और भी गाड़ियाँ देखी है उनके कंपेयर में तो यार फिर भी है। थर्ड रो को बोलते बेसिकली बच्चों के लिए होती है, बट ठीक है I am five seven, मैं ज़्यादा दूर के लिए तो नहीं बट पास के लिए तो मैं कंफर्टेबली बैठ सकता हूँ। यहाँ से टम्बल के लिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अगेन आपको जितने भी हेडरेस्ट मिलने वाले, एडजस्टेबल मिलने वाले हैं, सेंटर में आपको हेडरेस्ट नहीं मिलेगा, सिर्फ दो पैसेंजर और ड्राइवर के लिए मिलेगा। और अगेन जो थर्ड रो में है इसमें भी आपको ये एडजस्टेबल मिल जाएंगे हेडरेस्ट। तो चलो ये था मेरा रिव्यू अबाउट टोयोटा की रुमियन। ये है कुछ इस तरीके से इंटीरियर आप पीछे से देख सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया, मेरा रिव्यू अच्छा लगा तो गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को करना सब्सक्राइब, वीडियो को करना लाइक और कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसे लगी। तो मिलते हैं ऐसी कोई दूसरी वीडियो के साथ।